धनोपार्जन का उद्देश्य अपने परिवार के प्रति, समाज के प्रति और देश के प्रति और अपने ऋणों से उऋण नहीं हो सकते, पितृ ऋण, समाज ऋण, राष्ट्र ऋण। हम दीन दुखी निबलों निकलों के सेवक बन संताप हरें, जो हैं बिछड़े भूले भटके उनको उनको तारें खुद तर जावें। आप धनोपार्जन तो अवश्य करें, परंतु आपका धन सार्थक तभी है जब वह नीति पूर्वक कमाया गया हो, परिश्रम एवं ईमानदारी से कमाया गया हो। इसलिए उपार्जन कठोर परिश्रम और न्याय नीति के आधार पर होना चाहिए। प्रकृति को दो चीज़ें कतई पसंद नहीं हैं, मुफ्तखोरी, कामचोरी। प्रख्यात विचारक स्वेट माल्टन ने गरीबी से मुक्ति पाने के लिए तीन साधन प्रमुख रूप से बताए हैं। नंबर एक, मन से गरीबी को भगाकर पूरे प्राण से समृद्ध के लिए कोशिश करना, अनवरत प्रयास एवं कठिन परिश्रम तथा तीसरा, उपार्जन तथा व्यय का संतुलन बनाए रखना। धन्यवाद।